तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे एकदम ठेले वाली चाट जो आलू की टिक्की होती है ना, एकदम स्टफ्ड होती है और बहुत ही ज़्यादा करारी होती है। तो उसकी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं बताऊंगी, इसको आप करारी कैसे कर सकते हो और बिल्कुल एग्जैक्ट वही वाली कैसे बना सकते हो स्टफ्ड आलू की टिक्की। देखिए तो जो स्टफिंग है एकदम चटपटी है, बहुत ज़्यादा चटपटी। हेलो फ्रेंड्स, मैं Shaifali Saxena आप सबका स्वागत करती हूँ अपने कुकिंग चैनल The Cooking Adda पर। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं, इससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आसानी से पहुंच जाएंगे। तो चलिए इसको बना लेते हैं हम झटपट से। तो सुपर डुपर Crispy Aloo tikki बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार बड़े आलू उबाल लिए हैं और इसको मैंने इतना मैश किया है कि ये बिल्कुल अच्छे से मैश हो रहे हैं। तो ये देखिए अच्छे से मैश हो गया है। इतना आपको मैश करना है, चाहे तो आप इसे घिस भी सकते हैं। तो अब हम इसमें थोड़ी सीजनिंग कर देते हैं। यहाँ पे मैं बहुत थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, वो लोग भी बहुत कम नमक डालते हैं। साथ ही मैं एक हरी मिर्च कटी हुई मैं इसमें डाल रही हूँ और एक चम्मच मैं धनिया डाल रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डलेंगी इसमें, बहुत कम सामान पड़ेगा। और हम इसको चला लेते हैं ताकि नमक और ये जो मिर्ची है ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें डालते हैं बाइंडिंग एजेंट। तो मेरे पास है ये अरारोट, वो लोग भी अरारोट ही यूज़ करते हैं, इसलिए मैं भी यहाँ पे अरारोट ही यूज़ कर रही हूँ। तो ये मैंने चार चम्मच इस तरीके से ले लिया है और इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ। तो आप बेसिकली जितने बड़े आलू लेंगे उतना ही आपको चम्मच लेना है अरारोट का। अगर अरारोट नहीं है तो आप जो वैसे मिलता है कॉर्नफ्लावर वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे ना बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बिल्कुल एग्जैक्ट वही वाला फ्लेवर आएगा जो ठेले पे होता है। तो ये देखिए ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है, बहुत अच्छे से मैश भी कर लिया है मैंने और अच्छे से हो गया है। अब हम इसको साइड रख देते हैं, तब तक हम फिलिंग की तैयारी करते हैं। फिलिंग की तैयारी के लिए मैंने यहाँ पे दो चम्मच दाल, ये जो चने की दाल है वो भिगो ली दस मिनट के लिए, उसके बाद मैंने उसे उबाल लिया है। तो उतना उबाला है कि ये इस तरीके से पक जाए। ये देखिए अच्छे से पक गई है। ये चने की दाल है, थोड़ी खड़ी खड़ी सी रहती है। वैसे आप चाहें तो इसको थोड़ा सा मैश भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको थोड़ा ऐसे ही रहने दिया है। और अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ भुना जीरा। तो दो चुटकी आपको यहाँ पे भुना जीरा डाल लेना है। साथ ही मैं यहाँ पे हरी मिर्चें डाल देती हूँ, बहुत अच्छे से चटपटा सा स्वाद आता है। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं हम। साथ ही मैं यहाँ पे चाट मसाला डाल देती हूँ एक चुटकी।
और यहाँ पे मैं थोड़ी प्याज डाल देती हूँ इस तरीके से, अच्छे से बारीक कटी हुई प्याज वो डाल दें और इसको आप अच्छे से मिक्स कर लें। तो यही हमारी स्टफिंग है, ये एकदम रेडी हो गई है। बहुत कम सामानों से ये आलू की टिक्की बन जाती है। तो ये स्टफिंग बिल्कुल रेडी कर ली है हम लोगों ने और साथ ही में ये आलू भी रेडी है। अब आपको गीला करना है हाथ ताकि आलू हाथों पे चिपके ना। तो ये देखिए पानी से अच्छे से मैं हाथ गीले कर लेती हूँ और एक बड़ा पोर्शन आप निकालिए क्योंकि बाहर की टिक्की भी काफ़ी बड़ी होती है, तो एक बड़ा पोर्शन निकालिए और इस तरीके से बना लिया है मैंने। मैं दोबारा से बना लेती हूँ, थोड़ा सा और मैंने पोर्शन ले लेती हूँ और इसको इस तरीके से आपको बीच में जगह बनानी है इसमें और ये स्टफिंग इसमें डालनी है। तो एक छोटी चम्मच जैसे होता है वो स्टफिंग आप डाल दीजिए इसमें और इसको अब हम अंदर से ब्लॉक कर लेते हैं, इस तरीके से कवर कर लेते हैं। और जैसे आप कवर करेंगे तो इसको इसी तरीके से फ्लैटन कर लीजिए। तो ये हो गई एक टिक्की तैयार। इसको मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ इसी तरीके से। अब हम दोबारा से बना लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से फिल कर लिया और इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। तो बहुत आसानी से ये फोल्ड हो जाती है। गीले हाथ रहेंगे तो और आसान हो जाएगा इसको इस तरीके से फोल्ड करना। ये हो गए तैयार। तो यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है और दो बड़े चम्मच भर के जैसे लैडल होता है ना सब्जी परसने वाला, वो वाला मैंने तेल गरम किया है। और इसमें मैंने चार बड़ी बड़ी आलू की टिक्की बनाई है। इतने आलू में, मतलब चार बड़े आलू में चार बड़ी आलू की टिक्की स्टफ़ वाली बन गई है। और इसको अब हम पका लेते हैं। तो पहले मैं हल्की आंच पे इसको इस तरीके से पका लेती हूँ और अभी हम इसको नहीं चलाएंगे, हम इसको तभी चलाएंगे जब ये नीचे से पक जाएगा। तो आप देखेंगे ये अपने आप ही साइड छोड़ देगा। तो ये देखिए लगभग एक मिनट के बाद आप इस तरीके से इसको पलट सकते हैं। और ये अभी हल्की हल्की ब्राउनिंग है क्योंकि अभी मीडियम फ्लेम पे अभी मैंने पकाया है इसको। अब हम फ्लेम जो है थोड़ी ज़्यादा कर लेते हैं और इसको दूसरी तरफ से हम पहले पका लेते हैं। तो अब आप देखेंगे एक मिनट के बाद ये दूसरी तरफ से भी उसी तरीके से पक गया है जैसे हमने एक साइड पकाया था। अब हमने सारी साइड्स इसकी चेंज कर लेते हैं और हाई फ्लेम पे अब हम इसे सेकेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स अगर आप इसे अगर आप इसे जैसे डीप फ्राई करेंगे तो वो इतना क्रिस्पी नहीं हो पाता है, इसीलिए आपको कम तेल में इसे पकाना है। और तवे पे या फिर इस तरीके से फ्लैट पे आप बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी। तो बस आप उलटते पलटते इसको सेक लें। ये देखिए एकदम बिल्कुल वही वाली टिक्की बन गई है जैसे मार्केट में होती है और इस पर तेल भी नहीं है ज़्यादा। तो हम इसको निकाल लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं है और ये टिक्की बिल्कुल क्रिस्पी सी बन के रेडी हो गई है।
तो ये टिक्की बाहर से तो सुपर क्रिस्पी है ही और अंदर से देखिए कितनी टेस्टी लगती है और अंदर इसकी जो फिलिंग है ये बिल्कुल ज़बरदस्त है। तो जब आप दही चटनी लगाएंगे ना तो ये फिलिंग बहुत ज़बरदस्त आएगी। तो एक प्लेट में हम यहाँ पे दही डाल लेते हैं। तो ये हल्का सा नमक डाला हुआ दही है, मैंने फेंट लिया है इसको। और साथ ही में हरी चटनी जैसे हम बनाते हैं धनिए की, तो एक टिप है मेरे पास कि आप इस धनिए की चटनी में जो हरी मिर्चें हैं वो थोड़ी सी ज़्यादा डाल दीजिए, तो बिल्कुल वैसी वाली बन जाएगी जैसे ठेले पे होती है। और साथ ही में यहाँ पे जो सौंठ आप बनाते हैं घर पे, वही वाली सौंठ है। इसको हम थोड़ा सा इस तरीके से चला लेते हैं, थोड़ी मिक्स कर लेते हैं। तो थोड़ी सी सौंठ और डाल देते हैं इसमें। और अब मैं यहाँ पे आलू की टिक्की रख देती हूँ। तो बिल्कुल वैसे ही वाली हो गई जैसे मार्केट में मिलती है ना, एकदम ज़बरदस्त गरम गरम। तो सर्दियाँ इतनी हैं तो आप ये गरम गरम खाएंगे तो बहुत ही मज़ा आ जाएगा। प्याज बिल्कुल ऑप्शनल है, आप प्याज नहीं डालना चाहते तो नहीं डालिए, लेकिन प्याज है या फिर मूली अगर आपके पास हो तो मूली अगर डाल दीजिएंगे डाल देंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने यहाँ पे प्याज डाल दी है और थोड़ा सा मैंने भुना जीरा डाल दिया है, थोड़ा चाट मसाला भी डाला है इसके अंदर। तो ये हो गई हमारी आलू की टिक्की तैयार, एकदम झटपट से बिल्कुल मिनटों में बन जाती है। और इसको देखिए इतना टेस्टी लगता है ना, ऊपर से एकदम क्रिस्पी है और अंदर से एकदम सॉफ्ट, और जो इसकी स्टफिंग है ना फ्रेंड्स बहुत टेस्टी है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए और घर में ज़रूर ट्राई करें, बहुत मज़ेदार रेसिपी है।